यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
omshanti. अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। विश्व परिवर्तन का यह ईश्वरीय कार्य बहुत ही बड़ा और बेहद का है और परमात्मा ने बताया है कि विश्व परिवर्तन का आधार है आत्म परिवर्तन। अक्सर देखा जाता है कि इंसान बाह्य रूप से तो परिवर्तन बहुत ही सहजता से कर लेता है, लेकिन आत्मा के अंतर की सूक्ष्म कमजोरियां इस बेहद के कार्य में अवरोध बन जाती हैं। कौन सी हैं ये सूक्ष्म कमजोरियां, आज हम ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा समझेंगे और इन महावाक्यों के स्पष्टीकरण के लिए हमेशा की तरह हमारे मध्य है प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है।
omshanti.
भाई साहब, आज हम बात करेंगे 15 जुलाई 73 के महावाक्यों के बारे में, जिसका टॉपिक है लगाव और स्वभाव के बदलने से विश्व परिवर्तन। भाई साहब, परमात्मा हमसे कहते हैं कि अभी-अभी एक सेकंड में जैसे स्थूल शरीर द्वारा कहीं भी जाने का इशारा मिले तो जैसे जाना और आना ये दोनों ही सहज अनुभव होते हैं, वैसे ही इस शरीर की स्मृति से बुद्धि द्वारा परे जाना और आना ये दोनों ही सहज अनुभव होंगे। अर्थात क्या एक सेकंड में ऐसा कर सकते हो, जब चाहे शरीर का आधार लें और जब चाहे शरीर का आधार छोड़कर अपने अशरीरी स्वरूप में स्थित हो जाएं। क्या ऐसे अनुभव चलते फिरते करते रहते हो? जैसे शरीर धारण किया वैसे ही फिर शरीर से न्यारे हो जाना, इन दोनों का क्या एक ही अनुभव करते हो? यही अनुभव अंतिम पेपर में फर्स्ट नंबर लाने का आधार है।
योग की एक सर्वोच्च स्थिति है।
जी।
जो योगी आत्माएं हैं वो शरीर को यूज करते हैं, शरीर में प्रवेश हुए जैसे और कर्म किया, और जब कर्म पूरा हो गया तो इससे डिटैच हो गए, अलग हो गए।
जी।
लेकिन ये बुद्धि से अलग होने की बात है। आत्मा कभी शरीर छोड़ के नहीं जाती।
हाँ जी।
शरीर छोड़ देगी तो ये शरीर मिट्टी हो जाएगा, जड़ हो जाएगा।
हम्म, हम्म।
शरीर में हैं हम, कर्म कर रहे हैं, बीच बीच में बुद्धि से ये जो स्मृति है देहभान की, उस देहभान की स्मृति से डिटैच होकर जैसे आत्मा ने एक लाइट का शरीर धारण कर लिया, तो इस शरीर में आए, कर्म किया, कर्म करते हुए आत्मिक स्थिति रही और जब कर्म पूरा हो गया तो इस कर्म से अपने आप को स्मृति से डिटैच किया।
जी।
ये बुद्धि की ड्रिल है, बुद्धि का एक चिंतन है।
हम्म। जी।
और इससे देखा जाता है जब हम बहुत काल तक अभ्यास करते हैं कि हम आत्माएं इस कर्म क्षेत्र पर कर्म के लिए आई हैं और हमने शरीर धारण किया है, ये वस्त्र है आत्मा का और इसके द्वारा हमें कर्म करना है।
जी। हम्म, हम्म।
कर्म पूरा हुआ और इससे हम अलग हो गए।
जी।
तो इसको हम चलते फिरते भी अभ्यास कर सकते हैं और जब बैठते हैं तो ये इस अभ्यास को जिसने बढ़ाया है, देह और देह की दुनिया की स्मृति से एकदम डिटैच हो जाए, अलग हो जाए, न्यारा हो जाए, इसका अभ्यास जितना हमने किया है वो कर्म में भी हम कर सकते हैं।
जी। हम्म, हम्म। तो जब आगे बढ़ते हैं, परमात्मा पूछते हैं कि जैसे लाइट हाउस और पावर हाउस एक सेकंड के स्विच ऑन करने से चारों ओर लाइट व माइट फैला देते हैं, क्या ऐसे ही पांडव सेना एक सेकंड के डायरेक्शन प्रमाण लाइट हाउस और माइट हाउस बन सर्वात्माओं को लाइट और माइट का वरदान दे सकती हैं?
साइंस और साइलेंस ये दोनों बहुत बड़ी शक्तियां हैं।
जी।
साइंस के ऐसे साधन तैयार हैं जिस सिर्फ एक स्विच ऑन करो, चारों तरफ से लाइट फैल जाती है, रोशनी हो जाती है।
हम्म।
चाहे लाइट हाउस है या पावर हाउस है, दोनों एक स्विच के आधार से अपनी रोशनी, अपनी शक्ति फैलाते हैं।
हाँ जी। जी।
ऐसे ही परमात्मा कहते हैं तुम्हारे पास साइलेंस पावर ऐसी हो जो एक सेकंड में आपके अच्छे वाइब्रेशन दुनिया के अंदर फैल जाएं।
हम्म।
जितना हम इस साइलेंस की स्थिति को बनाते जाते हैं, शांत स्वरूप स्थिति में स्थित होते हैं, संकल्प करते ही वो स्थिति बन जाए, युद्ध न करनी पड़े, इस देह से डिटैच होने के लिए मेहनत न करनी पड़े।
हम्म, हम्म। जी।
अगर मेहनत लगती है तो उसका कहीं न कहीं कारण है, कोई न कोई कारण है। बुद्धि कहीं अटकी हुई है, किसी न किसी संबंध में, सेवाओं में, पदार्थों में अगर कहीं बंधन है, कहीं लगाव है, तो सेकंड में डिटैच नहीं हो सकते।
और इसी से संबंधित परमात्मा कहते हैं कि जैसे स्थूल नज़र एक सेकंड में एक स्थान पर बैठे चारों ओर देखती है, क्या ऐसे ही तीसरे नेत्र द्वारा एक सेकंड में आप चारों ओर न सिर्फ भारत लेकिन सारे विश्व की आत्माओं को नज़र से निहाल कर सकते हो। जैसे सरल और सहज रीति से स्थूल नेत्र द्वारा नज़र फैला सकते हो, क्या वैसे ही आप नज़र से निहाल कर सकते हो?
जब परमात्मा का अवतरण होता है तो प्रैक्टिकल हमने देखा, जब वो प्रवेश होते उसी समय पूरी बीस हजार की सभा को एक सेकंड में अपनी नज़र से निहाल कर देते हैं।
जी।
कहीं भी कोई कोने में बैठा हो, वो अनुभव करता है कि परमात्मा की दृष्टि मेरे तक पहुंच रही है, वो शक्ति जाती है।
जी। हम्म, हम्म।
तो परमात्मा कहते देखो ये नज़र घुमाई तो सबने अनुभव किए एक सेकंड में शक्ति के।
हम्म।
ऐसे ही ये स्थूल नज़र कितने लोगों को देख सकती है, लेकिन अगर ये तीसरा नेत्र ज्ञान का जो नज़र है, उस नज़र को हम स्थिर कर लें और उससे पूरे विश्व की आत्माओं पर नज़र घुमाएं, बहुत शुभ भावना से, बहुत अच्छे संकल्पों से, तो वो शुभ संकल्पों की जो शक्ति है, श्रेष्ठ संकल्पों की शक्ति है, उससे आत्माएं जो बेहाल हो चुकी हैं वो निहाल हो जाएंगी।
हम्म।
वो नज़र ज्ञान की है, ये स्थूल नज़र नहीं जा सकती सारे विश्व पर, लेकिन जितना आत्मा ज्ञान स्वरूप स्थिति में स्थित रहती है, वो ज्ञान स्वरूप स्थिति एक सेकंड में अपने मन को एकाग्र करते ही चारों तरफ फैल जाती है।
जी। जी। हम्म।
ये बुद्धि का नेत्र है, मन का नेत्र है, जिस संकल्प से हम चारों तरफ बहुत शुभ भावना की किरणें, वो शक्तियां फैला सकते हैं।
तो सब परमात्मा कहते हैं कि गायन भी है। एक सेकंड में तीसरा नेत्र खुलने से विनाश हो गया। विनाश के साथ स्थापना तो है ही। बाप के साथ साथ बच्चों का भी गायन है। क्या तीसरा नेत्र ऐसा पावरफुल है जो दूर तक नज़र जा सके? जैसे स्थूल नेत्र की नज़र कमज़ोर होती है तो दूर तक नहीं देख सकती। क्या वैसे ही अपने तीसरे नेत्र की शक्ति देखते रहते हो?
वास्तव में एक गायन है।
जी।
शंकर जी के लिए कहते हैं कि उनका तीसरा नेत्र खुलेगा तो महाप्रलय हो जाएगी।
हाँ जी। जी।
शास्त्रों में गायन है।
हम्म, हम्म।
तो परमात्मा कहते हैं जैसे वो तीसरा नेत्र का गायन है कि अगर सेकंड में नेत्र खुला तो विनाश हो जाएगा, ऐसे ही आप बच्चों की नज़र इतनी शक्तिशाली नज़र माना हमारी आंतरिक भावनाएं, वो भावनाएं इतनी अच्छी हों जो एक सेकंड में चारों तरफ से आत्माओं को अनुभव होने लगे, साइलेंस के अनुभव होने लगे, कोई शक्ति मुझे कहीं से मिल रही है उसका अनुभव कर लें।
जी।
तो उसके लिए अपने अंदर के नेत्र को देखने की ज़रूरत है। वो अंदर का नेत्र जिसमें बहुत अच्छी एकाग्रता चाहिए, स्पष्टता चाहिए।
जी।
जैसे ये नेत्र के अंदर अगर कहीं भी कोई धूल है, मिट्टी है, चलते चलते नेत्र कमज़ोर हो जाते हैं, उनको हम चेक करते हैं। तो परमात्मा कहते हैं अपने आंतरिक नेत्र को, बुद्धि के नेत्र को, कितना वो शक्तिशाली और एकाग्र है, एक स्थान पर बैठे हुए क्या पूरे विश्व की आत्माओं को इमर्ज कर सकते हैं और उनको इमर्ज करके हम शुभ भावना की शक्ति का दान दे सकते हैं।
हम्म।
इस नेत्र को भी चेक करना और चेक कराना चाहिए।
जैसे परमात्मा कहते हैं कि तीसरे नेत्र को शक्तिशाली बनाने के लिए केवल मुख्य दो शब्दों पर अटेंशन चाहिए। स्थूल नज़र के कमज़ोर होने का कारण क्या होता है? ब्रेन वर्क का ज़्यादा होना। बातें तो वही हैं, लेकिन इन सभी बातों को दो शब्दों के सार में लाने से अटेंशन रखना सहज हो जाता है। तो कमज़ोरी लाने के दो शब्द हैं, एक लगाव, दूसरा पुराना स्वभाव।
इन नेत्रों में कमजोरी तभी आती है जब हम बहुत बुद्धि का वर्क करते हैं, कहीं फंस जाते हैं, हमारा सारा टाइम वही चीज़ पढ़ते रहते हैं, देखते रहते हैं, तो ये कमज़ोर होने लगते हैं नेत्र।
जी। हाँ जी। हम्म।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं ये जो दो बातें हैं, एक लगाव और एक कोई ना कोई पुराना स्वभाव, पुरानी आदतें, ये हमारे बुद्धि के नेत्र को कमज़ोर कर देती हैं।
जी। जी। हम्म।
उसका एक गहरा कारण ये है कि जहाँ जहाँ लगाव होता है सारा समय बुद्धि उधर ही जाती रहती है और ज़्यादा उस पर चिंतन करने से, उसको सोच लेने से ये बुद्धि की शक्ति कमज़ोर हो जाती है।
हम्म। हम्म। जी।
बाह्य शक्ति दुनिया के अंदर वो हमने अच्छे विचारों का प्रभाव नहीं डाल सकते।
हाँ जी।
इसलिए परमात्मा कहते हैं किसी भी चीज़ में आत्मा का जहाँ जहाँ लगाव उसको चेक करो पहले।
हम्म, हम्म।
कईयों का अपनी विशेषताओं से भी लगाव होता है, अपनी सेवाओं से लगाव होता है, अपने वस्त्रों से लगाव होता है, चीज़ों से लगाव होता है।
हम्म। जी। हम्म, हम्म।
संबंध ये तो दूर की बात है, लेकिन कई बार हमारा सूक्ष्म लगाव अपने आप से बहुत होता है, देह से भी बहुत लगाव होता है, उसका ही चिंतन चलता रहेगा।
जी। हम्म।
थोड़ा भी कुछ हो गया शरीर में तो सारा टाइम वही सोचते रहेंगे। तो लगाव की रस्सियाँ बहुत सूक्ष्म हैं और अगर किसी भी आत्मा का कहीं भी लगाव है तो लगाव अपनी तरफ खींचेगा, वो बाहर बुद्धि को ले जाने नहीं देगा।
हम्म। जी।
तो एक लगाव कमज़ोर कर रहा तीसरे नेत्र को, और एक कोई ना कोई पुरानी ऐसी आदतें हैं, स्वभाव।
जी।
अगर हमारा एक आत्मिक स्वभाव बन जाए, आत्मा को देखने का भाव हम रखें, तो जो पुराना स्वभाव, पुरानी आदतें, कहते हैं मेरी नेचर ऐसी है, मैं चाहता नहीं हूँ लेकिन मेरी नेचर है, इसलिए बोल देता हूँ, देख लेता हूँ, कर लेता हूँ।
हम्म। जी। हाँ जी।
तो वो नेचर परिवर्तन हो और लगाव टूटे, तब हम विश्व कल्याण की बेहद सेवा कर सकते हैं।
जी। तो सब आगे बढ़ते हैं तो परमात्मा कहते हैं कि जो अपने ही लगाव में फंसा हुआ है वह विश्व को मुक्ति व जीवन मुक्ति का वर्सा दिला ही कैसे सकता है। लगाव वाला कभी सर्वशक्ति संपन्न हो नहीं सकता। लगाव वाला धर्मराज की सजाओं से संपूर्ण मुक्त सलाम देने वाला नहीं बन सकता। लगाव वाले को सलाम भरना ही पड़ेगा और लगाव वाले संपूर्ण फर्स्ट जन्म का राज्य भाग्य पा ना सके।
इसको बहुत सूक्ष्म चेक करने की आवश्यकता है।
हाँ जी।
कई बार हमारे लगाव होते हैं लेकिन हमें लगता है कि हमने सब लगाव छोड़ दिए हैं।
जी।
समर्पित हो जाते हैं तो समझते हैं हमने सब लगाव छोड़ दिए, ना हमारा कोई संबंध है, ना कोई हमारा कोई वस्तु है, ना पदार्थ है, सब बातों से अपने आप को डिटैच कर अनुभव करते हैं।
हम्म। जी। जी।
लेकिन ये बहुत सूक्ष्म रस्सियां हैं और इनकी चेकिंग कोई करना चाहे तो उसकी एक बहुत अच्छी विधि है।
हम्म, हम्म।
जब हम योग करते हैं, जब हम मन बुद्धि को एकाग्र करके परमात्मा के ध्यान में बैठते हैं, जहाँ भी लगाव होगा, ऊपर जाने की बजाय बुद्धि पहले उधर जाएगी।
जी। हम्म, हम्म। हम्म।
अगर विशेषताओं से, सेवाओं से, किसी संबंधी से कहीं भी लगाव है बुद्धि का, तो परमात्मा की याद आने के पहले वो चीज़ याद आएगी।
जी।
हम चेक करें जिसकी याद में बैठे हैं उसकी याद कितना समय रहती है और बीच-बीच में बुद्धि किधर खिंचती है, क्योंकि लगाव माना कोई ना कोई सूक्ष्म रस्सी, और उस सूक्ष्म रस्सी में हम बंधे हुए हैं, बुद्धि बंधी हुई है, इसलिए परमात्मा तक पहुंच नहीं पाती, योग नहीं लगता है।
जी। हम्म। हाँ जी। हम्म। जी, जी। हम्म।
और योग नहीं लगेगा तो विक्रम विनाश नहीं होंगे, धर्मराजपुरी में जाना पड़ेगा, ऊंच पद नहीं मिलेगा, नंबर वन सतयुग का जन्म नहीं मिल सकता।
हम्म।
तो इन सब का आधार है आत्मा लगाव मुक्त बने, बिल्कुल निर्बंधन, बिल्कुल जैसे स्वतंत्र आई थी। जब इस सृष्टि पर आई कोई बंधन नहीं था, कहीं लगाव नहीं था, न देह थे, न संबंध थे, न पदार्थ थे, न वस्तुएं थी, बिल्कुल प्योर आई थी।
जी।
अब परमात्मा हमको उसी स्वरूप में स्थित करके वैसा बना करके साथ ले जाना चाहते हैं।
हम्म।
तो हमें बहुत महीनता से, एकाग्रता से अपने आप को चेक करना चाहिए, कहाँ कहाँ मेरी बुद्धि जाती है, खिंचती है, जिसके कारण हमारा योग यथार्थ नहीं लगता, विकर्म विनाश नहीं होते, उसको चेक करना पड़ेगा।
जी। भाई साहब, इसी से संबंधित परमात्मा कहते हैं कि इसी प्रकार पुराने स्वभाव वाले नए जीवन, नए युग का संपूर्ण और सदा अनुभव नहीं कर सकते। हर आत्मा में भाई भाई का भाव न रखने से स्वभाव एक विघ्न बन जाता है।
कईयों के स्वभाव ऐसे होते हैं। एक बहुत छोटी सी कहानी है।
जी।
कहते हैं एक चींटी नमक के पहाड़ पर रहती थी, दूसरी एक चींटी चीनी के पहाड़ पर रहती थी।
हम्म। जी।
तो चीनी वाली जब नमक वाली चींटी से मिली तो बोला पहाड़ तो बड़े मीठे होते हैं।
हम्म।
तो कहे कैसे मीठे होते हैं, ये तो कड़वे हैं, खारे हैं। दोनों की डिबेट चल रही थी। कहती अच्छा चल तुम मेरे साथ, मैं तुमको दिखाती हूँ पहाड़ कैसे मीठे होते हैं।
जी। हम्म। हाँ जी।
तो जो नमक वाले पहाड़ के ऊपर चींटी रहती थी उसको अपने यहाँ निमंत्रण दे के ले गई और पूरा पहाड़ घुमाया चींटी का।
हम्म। हम्म। हम्म।
चींटी ने चीनी वाला पहाड़ पूरा घूमने के बाद फिर पूछा कैसा लगा?
हम्म।
कहती कहाँ मीठा था, कहती अरे इतना अच्छा पहाड़, इतना मीठा पहाड़ तुमको क्यों नहीं मीठा लग रहा है, कारण बताओ।
हम्म।
तो जब उस चींटी से पूछा तुम्हारे मुख में क्या है, तो जब वो अपने पहाड़ से चलने लगी तो एक नमक का ढेला मुख में रख लिया, और वो होने के कारण उस चींटी ने शक्कर का, चीनी का स्वाद ही नहीं लिया, स्वाद नहीं लिया, माना वो आदत जो थी नमक खाने की, उस नमक के आधार से वो पूरे चीनी के पहाड़ पर घूम के आई, फिर भी उसको मिठास का अनुभव नहीं किया।
हम्म। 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 जी। जी।
तो ये पुरानी आदतें ऐसी हैं कि इतना सुख का वातावरण मिलते हुए भी, इतना पवित्र वातावरण मिलते हुए भी कई आत्माएं अपनी पुरानी आदतों के स्वभावों के वश होती हैं।
जी। हम्म।
पुरानी दुनिया से आएंगी, वही संस्कार लेकर के आती, वही आदतें लेके आती, उनको छोड़ती नहीं है, मुख में रखे हैं जैसे, और फिर इतने अच्छे वातावरण का अनुभव नहीं कर पाते।
जी। बिल्कुल।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं कि ऐसे कोई स्वभाव जो पुराने हैं, विकारी हैं, दैहिक दृष्टि से देखने के हैं, देहभान में आने के हैं, उसी रूप में उसी बोल चाल में आने की, उन स्वभावों को चेक करो और उनको समाप्त करो, तो ये अच्छे अनुभव आप कर सकते हो।
बिल्कुल। तो सब आगे बढ़ते हैं। परमात्मा हमसे कहते हैं कि जबकि तन मन और धन सभी बाप को समर्पण कर दिया, तो देने के बाद फिर मेरा विचार, मेरी समझ और मेरा स्वभाव, यह शब्द ही कहाँ से आया? क्या मेरा अभी तक है या मेरा सो तेरा हो गया? जब कहा मेरा सो तेरा, तो मेरा मन समाप्त हो गया ना? मन और तन बाप की अमानत है, आपकी तो नहीं है ना?
जब हमने समर्पित कर दिया कि ये तन मन धन सब तेरा है, और अगर ये स्मृति रहती है कि उसको मैंने दे दिया है, तो जिसको दे दिया वो मालिक वो हो गया, हमारा अधिकार नहीं है।
हाँ जी। जी। हाँ जी।
अब उसने हमें संभालने के लिए दिया, उसकी वो अमानत है।
हम्म।
तो अगर हम संभाल रहे हैं तो उसमें जरा भी मेरेपन का लगाव न हो। कई बार परमात्मा की दी हुई अमानत हमने समर्पित किया, उसने हमें संभालने के लिए दिया, उसको हम अपना समझ लेते हैं, और जहाँ अपनापन आता है, जहाँ मेरापन आता है, वहीं ही दुख शुरू हो जाता है।
हम्म।
तो कभी भी कुछ हो गया नीचे ऊपर, तो वो अपनापन होने के कारण, मोह होने के कारण बार बार उसके संकल्प चलते रहते हैं, आत्मा दुखी होती रहती है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
इसलिए परमात्मा विधि बताते हैं कि सब समर्पित करो, और जब परमात्मा जैसे चलाना चाहेगा चलाएगा, लेकिन बुद्धि बहुत निश्चय बुद्धि चाहिए।
जी। बिल्कुल। तो सब आगे बढ़ते हैं। परमात्मा हमसे कहते हैं कि जैसे विनाशकारी आत्माएं विनाश के लिए तड़पती हैं, क्या ऐसे ही आप स्थापना वाले विश्व कल्याण के लिए तड़पते हो? ऐसी सेल्फ सर्विस और विश्व की सर्विस, इन दोनों के लिए नए-नए इन्वेंशन निकालते हो? फिर सब इसको थोड़ा स्पष्ट करें।
क्या है वर्तमान समय विनाशकारी आत्माएं तो फुल रेडी हैं, तैयार हैं, उनको तो एक सेकंड का इशारा चाहिए।
हाँ जी, जी। जी, जी।
परमात्मा अपने बच्चों को कहते हैं।
इतने बड़े विश्व का परिवर्तन, प्रकृति का परिवर्तन, एकदम तमोगुणी दुनिया, तमोगुणी संस्कार, इसको एकदम सतोगुणी में परिवर्तन करना, क्या इसके लिए आप लोग कभी सोचते हो, प्लान करते हो, विचार करते हो?
हम्म। जी।
कई लोग तो केवल एक घंटे के लिए क्लास करते हैं, मुरली सुनते हैं, चले जाते हैं। कभी सोचते नहीं कि हमें सेल्फ प्रोग्रेस करके, अपनी आत्म उन्नति करके इस विश्व की आत्माओं को, इस प्रकृति को योगदान देना है।
हम्म।
तो उसके लिए परमात्मा कहते हैं कुछ नए नए प्लान बनाओ। इतने बड़े विश्व का परिवर्तन और उसके बाद नई दुनिया का आगमन, आप लोगों की जवाबदारियां कितनी बड़ी हैं और आप उसके लिए कहते हो मेरे पास समय नहीं है, फुर्सत नहीं है।
हम्म।
समय दो, पहले अपने सेल्फ में परिवर्तन लाओ, अपने संस्कारों में परिवर्तन लाओ और फिर विश्व परिवर्तन के लिए मनसा शक्ति की सकाश देने की सेवा करो।
हम्म।
कुछ समय बैठ करके मन बुद्धि को एकाग्र करके प्रकृति के पांचों तत्वों को शांति का, शक्ति का सहयोग दो, दान दो, ताकि ये विश्व परिवर्तन हो और आने वाली दुनिया में प्रकृति सतो प्रधान हो।
जी। जी।
जो भी मानव आत्माएं आए उनके अंदर सतो गुण हो, तो उसके लिए समय देने की बात है।
बिल्कुल। सब परमात्मा कहते हैं कि जैसे वह लोग अभी इन्वेंशन कर रहे हैं कि ऐसे पावरफुल यंत्र बनाएं जो विनाश सहज और शीघ्र हो जाए, तो क्या ऐसे आप महावीर साइलेंस की शक्ति के इन्वेंटर ऐसा प्लान बना रहे हो कि जो सारे विश्व को परिवर्तन होने में अथवा उसे मुक्ति और जीवन मुक्ति का वर्षा लेने में सिर्फ एक सेकंड ही लगे और सहज भी हो जाए?
बहुत बड़ा प्लान है।
जी।
वर्तमान समय साइंस ने तो ऐसे ऐसे साधन बनाए हैं जो लोगों को तड़फना न पड़े, हॉस्पिटल्स में जाने की ज़रूरत न पड़े।
जी। हम्म। हम्म।
एक ही बम छूटे, सब के सब जहाँ हैं वहीं पर, पूरा मकान भी न गिरेगा लेकिन उनके प्राण चले जाएं, आत्मा निकल जाए।
हम्म।
तो साइंस ने तो ऐसी इन्वेंशन कर ली है, कर रही नहीं लेकिन कर ली है। परमात्मा अपने बच्चों को जिनके द्वारा नई दुनिया बनानी है, उन बच्चों को कहते हैं आपके पास ऐसे पावरफुल प्लान चाहिए, ऐसी इन्वेंशन करो जो एक सेकंड में लोगों को मुक्ति और जीवन मुक्ति मिल जाए।
हम्म।
माना मुक्त होकर के अपने मुक्ति धाम जाएं।
हम्म।
शरीर छोड़ेगा, शरीर सबका छूटेगा, लेकिन आत्माएं कोई दुख का अनुभव न करें, लेकिन ऐसे लगे कि हमको घर जाना है, परमात्मा हमको लेने के लिए आया हुआ है, हम उनके साथ जा रहे हैं, तो तड़फना न हो।
जी।
इसके लिए हम सबको अपनी साइलेंस की शक्ति को बढ़ाना है और संगठित रूप में साइलेंस की शक्ति के जो वाइब्रेशंस हैं, प्रवाह है, वो पूरे विश्व के अंदर फैलाने हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसके लिए प्लानिंग होनी चाहिए और उसके लिए तपस्या की ज़रूरत है।
हम्म।
एकांत में बैठ कर के, एक रस स्थिति में बैठ कर के संगठित रूप में हम सारे विश्व की आत्माओं को सकाश दें, शांति का वर्षा दिलाने के लिए उनको कुछ मदद करें कि शक्तिदाता, शांतिदाता, मुक्तिदाता आ गया है, उसके साथ जाना है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तो ऐसी स्मृति जब जागृत होगी तो सहज ही वो मुक्ति, जीवन मुक्ति का वरदान ले लेंगे।
बिल्कुल भाई साहब, आज आपने बहुत ही सहजता से हमें समझाया कि कैसे हम अपने अंदर की कमज़ोरियों को भस्म करके, उन्हें ख़त्म करके लगाव और स्वभाव से मुक्त होकर विश्व परिवर्तन के इस बेहद के कार्य में सहयोगी बन सके। भाई साहब, इस स्पष्टीकरण के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज के एपिसोड में हमने समझा कि विश्व परिवर्तन के बेहद के कार्य के लिए हमें स्वयं को सर्व लगावों से व अपने पुराने स्वभावों से मुक्त करना अति आवश्यक है। परमात्मा ने बताया कि हमें योग बल द्वारा एक सेकंड में संसार की दुखी व अशांत आत्माओं को महादान व वरदान देने के लिए युक्तियां रचनी है, कुछ प्लान्स बनाने हैं। दर्शकों, आज के एपिसोड से संबंधित यदि आपके मन में कोई प्रश्न है तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है Amulya Ratna at the rate Godlywood studio dot O R G. अगले एपिसोड में एक और Avyakt vaani के साथ आपके समक्ष फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए लेते हैं इजाज़त। omshanti.
मुख्य सार, अन्तिम पेपर में फर्स्ट नंबर लाने का आधार, जब चाहें शरीर का आधार लें और जब चाहें शरीर का आधार छोड़ अशरीरी स्वरूप में स्थित होना। तीसरे नेत्र में कमजोरी का कारण, लगाव और पुराना स्वभाव, लगाव के नुकसान, अशरीरी बनने नहीं देगा, सर्व-शक्ति सम्पन्न होने नहीं देगा, धर्मराज की सजाओं से संपूर्ण मुक्त नहीं बनने देगा, फर्स्ट जन्म का राज्य भाग्य पाने नहीं देगा व विश्व को मुक्ति व जीवन मुक्ति का वर्सा दिला नहीं सकेगा।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें Amulya Ratan Godlywood studio, Manmohini one, Shantivan post, Abu road, तीन शून्य सात पाँच एक शून्य, district Sirohi, Rajasthan. Email ID है Amulya Ratna at Godlywood studio dot O R G. इस श्रृंखला को प्रजापिता Brahma Kumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के सेवा केंद्रों पर क्लास में नियमित रूप से चलाने के लिए Godlywood Studio से संपर्क करें।